आठ वर्षीय किशोर की नदी में नहाते वक्त डूबने से हुई मौत, परिवार में मचा कोहराम। थाना शाही तहसील मीरगंज के गांव सीहोर के किशोर प्रियांशु पुत्र मेवाराम उम्र आठ वर्ष सीहोर वाले पुल के पास भाखड़ा नदी में अपने दो अन्य दोस्तों के साथ नहाने गए थे। नहाते नहाते गहरे पानी में जाने से प्रियांशु का पता नहीं चल पाया और वह डूब गया। उसके दो अन्य साथियों ने उसके घर जाकर सूचना दी तो परिवार में कोहराम मच गया और आनन फानन में परिवारजन भाखड़ा नदी पर पहुंचे और उसकी तलाश शुरू कर दी। नदी के बाहर एक बनियान पड़ी थी जिसे उसके परिवारजनों ने पहचान लिया। ग्रामीणों ने पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस किशोर की तलाश कराने में मदद कर रही है। गोताखोर भी बुलाए गए हैं। मेवाराम के प्रियांशु सहित तीन बच्चे थे, अब दो ही बच्चे रह गए। प्रियांशु गांव के प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई करता था। ग्रामीणों भी नदी में कूद गए हैं और किशोर की तलाश कर रहे हैं। अपने क्षेत्र व आसपास की खबरों में बने रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें।